नमस्ते। मैं संस्कृत भारती की कार्यकर्त्री आरती कोहली आपका सबका स्वागत करती हूँ। आज गीता जयंती गीता जयंती के अवसर पर आज हमारे साथ शिरीष जी भेडसगांवकर संस्कृत भारती के अखिल भारतीय प्रचार प्रमुख उपस्थित हैं। तो उनका स्वागत है। नमो नमः। अद्य मार्गशीर्षः शुद्ध एकादशी तिथिः अर्थात् गीता जयन्तिः। श्रीमद्भगवद्गीतायाः जन्मदिनं। गीता जयन्ती अवसरे आविश्वं सर्वे जनाः श्रीमद्भगवद्गीता इति ग्रन्थस्य पारायणं कुर्वन्ति। केचन जनानाम् एषः नित्यक्रमः अपि। एषा प्राचीनसंस्कृतेन लिखिता भगवद्गीता अपि प्राचीना। कुरुक्षेत्रे सम्भ्रमितम् अर्जुनं भगवता सहस्राधिकवर्षेभ्यः पूर्वम् एषा गीता कथिता। किं वर्तमानेपि समाजस्य सर्वेषु स्तरेषु भगवद्गीता उपयुक्ता? सर्वत्र समाजस्य महदाधारः युवान् यूनां कृते श्रीमद्भगवद्गीता उपयुक्ता वा इति विषयम् अनुसृत्य वयम् अद्य चर्चां कुर्मः। साक्षात्कारार्थम् अस्मासु उपस्थितः अस्ति मान्यः शिरीषकुमारः भेडसगांवकरः महाभागः।
नमस्कारः।
नमस्कारः। संस्कृतभारती इति सेवाभावी संस्था एकाशीत्यधिक एकोनविंशतिशततमे वर्षेभ्यः संस्कृतप्रसारप्रचारकार्ये मग्ना। इदानीं विंशत्याधिकदेशेषु कार्यरता अस्ति। महोदयाः संस्कृतभारत्याः अखिलभारतीयप्रचारप्रमुखः। बाल्यकालतः भगवद्गीतायाः पठने महोदयानां रुचिः आसीत्। महोदयैः सम्पूर्णां भगवद्गीतां कण्ठस्थीकृता, सम्यक् अधीता च। गीताम् आधारीकृत्य महोदयानां जीवनं देशसेवायै संस्कृतसेवायै समर्पितम्। नमस्ते महोदयाः, भवतः हार्दः स्वागतः।
नमस्कारः नमस्कारः।
यूनां कृते भगवद्गीता इति अद्य अस्माकं विषयः। तर्हि अहं प्रष्टुमिच्छामि, गीता वृद्धापकाले पठनीयः ग्रन्थः सामान्यतः प्रचलितः।
धार्मिकः ग्रन्थः अस्ति, तस्मात् वृद्धाः पठन्ति इति सर्वे जनाः जानन्ति।
जानन्ति।
किन्तु अद्यस्मिन् प्रगताः यूनां कृतेपि भगवद्गीता उपयुक्ता वा? अस्ति वा नास्ति? भवतः किं मतम्?
वस्तुतः भगवद्गीता यूनां कृते एव अस्ति, युवकानां कृते एव अस्ति। पश्यतु, श्रीकृष्णः अर्जुनं भगवद्गीतां कथयति। भगवद्गीतायाः परिणामः कः? गलितगात्रः अर्जुनः युद्धाय सिद्धः भवति। भगवद्गीतायाः अनन्तरं, कथनानन्तरम् अर्जुनः युद्धं करोति। युद्धं कस्य कार्यं? युद्धं तु यूनामेव कार्यं। वृद्धाः कथं युद्धं कर्तुं प्रभवन्ति? युद्धकरणं न बालानां न वा यू वृद्धानां कार्यम्। अतः गीता यूनां कृते एव अस्ति। ये युद्धं कर्तुं सिद्धाः तेषां कृते एव गीता अस्ति। अतः भगवद्गीता यूनां कृते एव अस्ति।
महोदय, कहा जाता है कि ये जो भगवद गीता ग्रंथ है ये धार्मिक ग्रंथ माना जाता है और जो वृद्ध, जो बूढ़े लोग हैं वह ज़्यादातर ये पढ़ते हैं, ऐसा कहा जाता है। तो आज का जो युग है, जो आधुनिक युग है, तो इसमें जो युवक है उनको ज्ञान ज़्यादा है तंत्र ज्ञान के बारे में, सब टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। तो क्या इनके लिए आज भी ये जो भगवद गीता का ज्ञान है तो रेलेवेंट एक जो बोल सकते हैं वैसा है, उसमें कुछ रेलेवेंस है?
भगवद गीता ये तो युवकों के लिए ही ग्रंथ है। देखो, गीता भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं, अर्जुन के प्रश्न हैं, श्री कृष्ण उत्तर देते हैं। तो गीता का परिणाम क्या होता है? जो गलितगात्र अर्जुन रणांगण में गलितगात्र हुआ होता है वो युद्ध के लिए सिद्ध होता है, और गीता का परिणाम यह होता है कि अर्जुन युद्ध करने लगता है। तो युद्ध करना किसका काम है? युद्ध करना ये बूढ़ों का काम नहीं है, न वह बालकों का भी काम नहीं है, ये तो युवाओं का ही काम है।
सही।
तो भगवद गीता युवकों के लिए ही है।
महोदय, और एक प्रश्न ऐसा है कि भगवद गीता में कृष्ण और अर्जुन के बीच में संवाद है और अर्जुन संभ्रमित अवस्था में है, युद्ध भूमि पर है, संभ्रमित अवस्था में है, और इसी समय भगवद गीता के आधार पर उन्हें भगवद गीता के माध्यम से श्री कृष्ण उन्हें ज्ञान देते हैं। क्या आज जो वर्तमान स्थिति हम अनुभव कर रहे हैं जिसका, तो उसमें भी वही समस्याएं जो समस्याएं अर्जुन को दिखलाई दी, वही समस्याएं आज के युवक की भी है या नहीं? भगवद्गीता कृष्णार्जुनयोः संवादः अस्ति। अर्जुनः सम्भ्रमितः अवस्थायां युद्धभूम्याम् अस्ति। तस्य मनसि केचन प्रश्नाः सन्ति। तस्य ये प्रश्नाः, ते प्रश्नाः अद्यस्मिन् वर्तमाने युवकानामपि सन्ति वा न? तत्र कोऽपि समानता दृश्यते वा?
सत्यं, भवत्याः प्रश्नः तु योग्यः एव। अर्जुनस्य मनसि ये प्रश्नाः आसन् ते एव प्रश्नाः अद्यतन यूनां सन्ति। आज के तरुणों के जो प्रश्न हैं, अर्जुन के मन में वैसे ही प्रश्न आए हैं। अर्जुन ये पूछता है कि मैं तो युद्ध नहीं करना चाहता। क्यों ऐसा मन में उसके विचार आता है? क्योंकि वो देखता है रणांगण में सामने उसके पिता पितामह खड़े हैं, भीष्माचार्य है, उसके गुरु द्रोणाचार्य है, उसके सारे भाई है, सारे आप्तजन हैं, सर्वे आप्ताः तस्य पुरतः सन्ति, तस्य पितामहः, तस्य गुरु, एतादृशाः ज्येष्ठाः जनाः तस्य पुरतः सन्ति। एतान् सर्वान् दृष्ट्वा तस्य मनसि विचारः आगच्छति, अहम् एतान् कथं मारयामि, एतान् मारयामि इति तु कथं कोऽपि एवं कर्तुं शक्नोति वा? स्वगुरुम् एव मारयति, स्वपितामहं मारयति, स्वबन्धून् मारयति, एवं न शक्यते इति तस्य मनसि आगच्छति इति स्वाभाविकमेव। वस्तुतः अर्जुनस्य मनसि ये प्रश्नाः सन्ति, किम् उचितं किम् अनुचितम् इति प्रश्नः नास्ति। तथा तथा यदि अभविष्यत् तर्हि उत्तरं सरलम् अभविष्यत्, यत् यद् योग्यमस्ति तदेव तस्य सः चयनम् अकरिष्यत्। परन्तु अर्जुनस्य मनसि प्रश्नः अस्ति यत् एकं योग्यमस्ति, द्वितीयमपि योग्यमस्ति। आजोबा, गुरु, पितामह, पिताजी, पिताजी के पिताजी और गुरु, ऐसे अपने भाई बंधु, उनको उनके उनके साथ लड़ना, उनको मारना और अपना क्षत्रिय धर्म पालन करना, ये दोनों उचित बातें हैं, दोनों ही कर्तव्य हैं। अपने ज्येष्ठों का आदर, अपने भाई बंधुओं की सेवा, भाई बंधुओं का रक्षण, ये भी कर्तव्य है, और क्षत्रिय धर्म का पालन करना यही भी कर्तव्य है। तो दोनों धर्मों में क्या चयन करना, इसीलिए अर्जुन संभ्रमित हुआ है। आज के युवा में भी कभी-कभी ऐसे प्रश्न होते हैं कि ये भी ठीक है, वो भी ठीक है, एतस्य चयनं करोमि वा एतस्य चयनं करोमि, एवं तस्य मनसि प्रश्नाः भवन्ति। अतः धर्मद्वये संभ्रमः, धर्मद्वये तस्य मनसि संशयः भवति। एतादृशः प्रश्नः अधुना यूनामपि मनसि अस्ति। अग्रे अपि यदि वयं पश्यामः तर्हि अर्जुनेन ये ये प्रश्नाः पृष्टाः सामान्यतः ते सर्वे प्रश्नाः अधुना यूनां मनसि अपि सन्ति। उदाहरणार्थम् अर्जुनः पृच्छति, अर्जुनः पृच्छति, अथ केन प्रयुक्तोऽयं पापं चरति पुरुषः अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलादिव नियोजितः। एतादृशः तस्य प्रश्नः अस्ति। सा पृच्छति कि मेरे मन में इच्छा नहीं है कि पाप मैं करूं, लेकिन फिर भी कभी-कभी हाथ से पाप होता है, ऐसा क्यों होता है? वर्तमान यूनामपि मनसि एषः प्रश्नः भवितुमर्हति। यदा श्रीकृष्णः कथयति भवतः बुद्धिं स्थिरां करोतु, स्थितप्रज्ञः भवतु, तदा अर्जुनस्य मनसि प्रश्नः आगच्छति, चञ्चलं हि मनः कृष्ण प्रमाथि बलवद्दृढं तस्याहं निग्रहं मन्ये वायोरिव सुदुष्करम्। मन तो बहुत चंचल है, जैसे हवा चंचल होती है, हवा को पकड़ना आदमी को संभव नहीं होता है, वैसे मन को भी पकड़ना बहुत कठिन है। और तुम तो बोल रहे हैं कि मन को स्थिर करो, बुद्धि स्थिर करो, ये कैसे संभव है? आज के युवा में भी यही प्रश्न होता है कि ये अपने चंचल मन को स्थिर कैसे करना। आज के युवा को भी यही प्रश्न है। इसी प्रकार जो प्रश्न अर्जुन के मन में आते हैं कि स्थितप्रज्ञ कैसा होता है, गुणातीत कैसा होता है, ऐसे तरह तरह के प्रश्न अर्जुन के मन में आते हैं। अर्जुन के मन में जो प्रश्न आते हैं, हम देखते हैं कि आज के युवा में भी यही प्रश्न होते हैं। तो आज के युवाओं के लिए भी भगवत गीता यही, ये, ये सारे प्रश्नों का समाधान है। कृष्ण अर्जुन का सारा समाधान करता है। अर्जुन को वो कहता है कि ये तो सत्य है कि दो धर्म में क्या चयन करना, तो इसमें श्री कृष्ण कहता है कि यदा अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। तो धर्म की संस्थापना करने के लिए मैं आया हूं, तो क्षत्रिय धर्म ये तेरा धर्म की संस्थापना करने का कार्य है। तो यहाँ कोई अपना है पराया है ऐसा मत सोचिए, मूल्यों के लिए युद्ध करो।
हम्म।
तो ये श्री कृष्ण अर्जुन को कहता है।
जैसा धर्म स्थापना के लिए युद्ध करना ये कहता है, वैसे जब अर्जुन ये पूछता है कि मन में इच्छा न होते हुए भी पाप क्यों करे आदमी, तो इसका प्रश्न प्रश्न का उत्तर देते समय श्री कृष्ण कहते हैं कि हर एक आदमी के मन में काम एष, क्रोध एष, रजोगुण समुद्भवः, महाशनो महापाप्मा विद्धेन मिह वैरिणम। मनसी यः कामः, मनसी यः क्रोधः, सः भवतः शत्रुः अस्ति, अतः तं भवान् मारयतु। मन में जो काम है, मन में जो क्रोध है, ये तेरा शत्रु है, इसको भी तू मार। तो एषः प्रश्नः अद्यतन यूनामपि अस्ति। स्वमनसा संतुलनं कथं करणीयं, स्वमनसा चाञ्चल्यं कथं शमनीयम्, एषः एव अद्यतन यूनां प्रश्नः अस्ति। अतः अर्जुनस्य मनसि ये प्रश्नाः सन्ति, अद्यतन यूनामपि ते एव प्रश्नाः सन्ति। श्रीकृष्णः तस्य उत्तरं यदा कथयति, सः कथयति कथं मनसः क्षरणं भवति, मन मनसः स्खलनं कथं भवति, सा सोपानसरणिमेव वदति। क्रोधात् भवति सम्मोहः, सम्मोहात् स्मृतिविभ्रमः, स्मृतिभ्रंशात् बुद्धिनाशो, बुद्धिनाशात् प्रणश्यति। बुद्धिनाशः भवति तेन नाशः भवति, परन्तु आरम्भः कुतः? ध्यायते विषयान् सङ्गस्तेषूपजायते, सङ्गात् संजायते काम, कामात् क्रोधो विजायते। मन में जब विषय का चिंतन होता है तब विष ध्यायते विषयान् पुंस संगस्तेषु उपजायते, तेन कारणेन आसक्ति भवति। आसक्ति से काम उत्पन्न होता है, काम से क्रोध उत्पन्न होता है, क्रोध से बुद्धि का नाश होता है, और जब बुद्धि का नाश होता है मनुष्य का नाश होता है। तो मनुष्य का ना, मनुष्य का स्खलन कैसे होता है, इसके एक सोपान सरणी, इसका एक क्रम ये कृष्ण बताता है और इसका उत्तर भी बताता है। वो कहता है कि इसके लिए तुम क्या कर, तो वो कहता है कि योगा, योग का आचरण कर। आज तो युवाओं के लिए योग एक बहुत बड़ा उपयुक्त साधन है। योग का आचरण कैसे करना, गीता में श्री कृष्ण कहता है, शुचौ देशे प्रतिष्ठाप्य स्थिरमासनमात्मनः नात्युच्छ्रितं नातिनीचं चैलाजिन कुशोत्तरं तत्रैकाग्रं मनः कृत्वा यतचित्तेन्द्रियक्रिया उपविश्यासने युज्यात् योगम आत्मविशुद्धये। एवं कैसे योग का आचरण करना, कैसे स्थिर बैठना, कैसे आसन करना, कैसे प्राणायाम करना, ये सारा श्री कृष्ण अर्जुन को बड़े विस्तार से बताता है। आज के युवाओं के जो सारे आज के प्रश्न है, इन अनेक प्रश्नों का उत्तर भगवद गीता में श्री कृष्ण देता है। और इसीलिए आज के युवाओं के लिए भी भगवद गीता अतीव उपयुक्त है। वर्तमान संदर्भे अपि यूनां कृते गीता अतीव उपयुक्ता।
सच में इसमें जो रेलेवेंस हम देखते हैं, मनोवैज्ञानिक इसका आधार गीता जो है, तो मनोवैज्ञानिक अध्ययन उससे हो जाता है, ऐसे लग रहा है मुझे आपके संभाषण से, आप, आपके भाषण से। सम्यक् महोदय, सत्यम। अत्र तो ये जो हम देख रहे हैं, जो आपका भाषण सुन के मुझे लग रहा है कि भगवद गीता में मनोवैज्ञानिक अधिष्ठान है उसका, तो आज के जो जो युवा पीढ़ी आज की है, तो उनके लिए अभी ये कोरोना की स्थिति है, कोरोना का संक्रमण जो चल रहा है, प्रसार जो चल रहा है, तो उसमें युवकों के लिए भगवद गीता कैसे लाभदायक हो सकती है? वयं पश्यामः यत् भगवद्गीतायां मनोवैज्ञानिक अनुष्ठान अधिष्ठान वयं पश्यामः। मनोवैज्ञानिक अध्ययनं सम्यक् रीत्या भगवद्गीता कृतवती इति दृश्यते। अद्य इदानीं साम्प्रत या परिस्थितिः अस्ति, कोरोना कारणेन यूनां समस्याः वर्धिताः, तर्हि वर्तमाने भगवद्गीतायाः अध्ययनं कथं लाभदायकः भवति यूनां कृते?
पश्यतु, भगवद्गीता मनोवैज्ञानिकम् उत्तरम् अस्ति एव। गलितगात्रः अर्जुनः भगवद्गीतायाः श्रवणानन्तरं युद्धाय सिद्धः भवति। सः गलितगात्रः आसीत्, युद्धं कर्तुं सिद्धः न आसीत्, पलायितुम् इच्छा तस्य इच्छा आसीत्, परन्तु अन्ते सः वदति, नष्टो मोह स्मृतिर्लब्धा त्वत्प्रसादात् मयाच्युत स्थितोऽस्मि गतसन्देहः। तस्य सन्देहः आगच्छति, अहं युद्धाय अधुना सिद्धः अस्मि, यथा भवान् वदिष्यति तथा अहं करोमि इति अर्जुनः वदति। तो अर्जुन की जो गलितगात्र स्थिति थी वो बदल गई पूरी, और जिसको हाथ कांपने लगे थे, जो युद्ध से पलायन करना चाहता था, वो अब युद्ध के लिए सिद्ध हो गया। वो इसका ये जो सारा उसका मानसिक परिवर्तन है, तो ये सही है कि भगवद गीता यूनां चेतनादायी अस्ति, प्रेरणादायी अस्ति, तस्य मानसिकं परिवर्तनं सा करोति। अतः नैराश्यं, उद्विग्नता, हताशा सर्वं नाशयति। अतः भगवद्गीता मनोवैज्ञानिकम् अस्ति एव इति सत्यं। परंतु जैसा ये है वैसा ये भी है कि आज के परिस्थिति में भी जो कोरोना कारण में जो सारी परिस्थिति आ गई है, तो ये तो एक आरोग्य की समस्या है, मानसिक भी समस्या है, नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन आरोग्य की भी समस्या है। और इन प्रश्नों के उत्तर भी भगवद गीता में है। जैसा गीता में कहा है, युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुःखा। श्रीकृष्णः कथयति, भवतः आहारः योग्यः भवेत्, विहारः योग्यः भवेत्, भवतः निद्रा सम्यक् भवेत्, भवतः जागरणं सम्यक् भवेत्, तेन भवतः योगः दुःखं हरति। भवतः जीवनं कथं भवेत् तस्य श्रीकृष्णः वर्णनं करोति। नात्यश्नतोस्तु योगोऽस्ति न चैकान्तमनश्नतः न चातिस्वप्नशीलस्य जाग्रतो नैव चार्जुन। कितना खाना चाहिए, कितना, कितनी निद्रा करनी चाहिए, अपनी जीवन की रचना कैसी होनी चाहिए, ये भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बताते हैं। आज के कोरोना के काल में सारे दुनिया में योग का एक बड़ा आकर्षण है, यूनो युवकों में भी है। तो ये योग का आचरण कैसा करना, ये सारा भगवद गीता में कहा है। तो गीता आज के युवकों के लिए, आज के कोरोना के आपत्ति के काल में भी मानसिक भी बल देती है और साथ ही साथ उसका शारीरिक आरोग्य भी ठीक रहे, इसलिए भी उसका मानसिक संतुलन भी ठीक रहे, इसलिए भी भगवद गीता आज बहुत उपयुक्त है।
सच ही कहा आपने। भगवद गीता इतना लाभ देने वाली है, ये तो आजकल के युवकों को जानकर खुशी ही होगी और उन्हें इसका आचरण करना ही चाहिए। आज के युग में उन्हें भगवद गीता का आचरण लाभदायी लाभदायी होगा, ये हम जानते हैं। किंतु ये जो भगवद गीता लिखी गई है उसकी भाषा संस्कृत भाषा है। तो परिस्थिति ऐसी है कि जो छात्र हैं, छात्र पाठशाला में, विद्यालय में संस्कृत भाषा सीखते हैं, प्राथमिक स्तर पर उसका ज्ञान उन्हें होता है, किंतु उससे उन्हें पूरा ज्ञान नहीं होता, क्योंकि उसमें सरलता से कुछ पढ़ाया नहीं जाता कई बार, तो उनकी जो अपेक्षा है उसकी पूर्ति नहीं होती है। तो उन्हें सरलता से संस्कृत सीखने के लिए कुछ कोई मार्ग है जो आप बता सकते हैं? सत्यं बहु लाभदायी योगस्य योगस्य अध्ययनं यदि गीता आधारेण गीता गीतायाः आधारं स्वीकृत्य यदि अस्माकम् अद्यतनयुवकाः कुर्वन्ति तर्हि बहु लाभदायकः एव। किन्तु महोदय अस्माकं भगवद्गीता तु संस्कृतभाषायां लिखिता अस्ति। संस्कृतभाषया लिखिता एषा भगवद्गीता सर्वेषां कृते सुलभा न भवति। ते ज्ञातुम् असमर्थाः। केचन छात्राः विद्यालये पठन्ति किन्तु प्राथमिकस्तरे एव अस्ति अथवा तत्र किमपि पूर्णतया ज्ञानं न भवति। सरलमार्गं ते न जानन्ति संस्कृत संस्कृताध्ययनस्य। तर्हि भवान् किमपि मार्गं सूचयितुं शक्नोति वा सरलसंस्कृतपठनाय?
सत्यं भगवद्गीता संस्कृतभाषया अस्ति। अस्माकं भारतीयज्ञानविज्ञानपरम्परा एव संस्कृतभाषया अस्ति। रामायणं भवतु, महाभारतं भवतु, न केवलं तत्त्वज्ञानस्य ग्रन्थाः, नैके विज्ञानग्रन्थाः, नैके अर्थशास्त्र, कौटिल्यस्य अर्थशास्त्रं, भरतमुनेः नाट्यशास्त्रम्, एतत् सर्वं भारतीयज्ञानविज्ञानपरम्परा एव संस्कृतेन अस्ति इति तु सत्यमेव। तथैव भगवद्गीता अपि संस्कृतभाषया अस्ति। एतदपि सत्यं यद् वर्तमानशिक्षणव्यवस्थायां सर्वासु शालासु संस्कृतं नास्ति, अथवा अतः बहवः छात्राः संस्कृतं पठितुं न शक्नुवन्ति। यद्यपि तेषाम् इच्छा अस्ति तथापि ते पठितुं न प्रभवन्ति। अतः गीतायाः सम्यक् अवगमने बहवः जनाः अनुवादस्य एव आधारं स्वीकुर्वन्ति, परन्तु अनुवादेन सम्यक् गीतायाः अवगमनं भवति एव इति नास्ति, तत्र कश्चन तु लोपः भवति एव। अथ अतः बहवः जनाः मूलतः संस्कृतेन गीतां पठितुम् इच्छन्ति। अतः संस्कृतभाषायाः अध्ययनार्थं संस्कृतभारतीद्वारा यः उपक्रमः चाल्यते सः उपक्रमः अतीव लाभदायी वर्तते। संस्कृतभारती इति एषा या संस्था वर्तते, सम्पूर्णे देशे विश्वे अपि कार्यरता अस्ति। अस्यां संस्थायां सम्भाषणम् आरम्भे पाठयति, ते पाठयन्ति। तत्र केवलं दशदिनाभ्यन्तरे प्रतिदिनं घण्टाद्वयं सम्भाषणशिबिरं भवति। सरलतया संस्कृतेन प्रथमं सामान्यः वार्तालापः पाठ्यते। अनन्तरं शनैः शनैः अग्रिमम् अध्ययनमपि भवति। तेन माध्यमेन सरलतया सहजतया यः कोऽपि जनः आनन्देन संस्कृतं पठितुं शक्नोति। अनेन प्रकारेण अहमपि अनेन प्रकारेण एव संस्कृतं पठितवान्। अतः अनेन प्रकारेण संस्कृतं पठित्वा भगवद्गीतामपि यथा संस्कृते वर्तते, यथा भगवता श्रीकृष्णेन संस्कृतं भगवद्गीता कथिता, तथैव सम्यक् जनाः अवगन्तुं शक्नुयात्। अतः संस्कृत अध्ययनार्थं संस्कृतभारतीद्वारा सम्भाषणशिबिरस्य प्रयोगः अस्ति। अन्ये अपि विविधाः उपक्रमाः, पत्रद्वारा संस्कृतं, गीताशिक्षणकेन्द्रम् इति एकः उपक्रमः, एवं भिन्न बालानां कृते सरलसंस्कृतपरीक्षा इति उपक्रमः, एवं भिन्नभिन्न उपक्रमाः चाल्यन्ते। Sanskrit Bharati dot in, S A M S K R I T A B H A R A T I dot in, एष एतत् सङ्केतस्थलमस्ति, वेब्सैट् अस्ति। तो इस वेबसाइट पर जाकर ये सारे संस्कृत भारती के जो चलाए हुए उपक्रम हैं आप देख सकते हैं। संभाषण शिविर होता है, केवल दस दिन में, दिन भर में जितने वाक्य हम बोलते हैं वो सारे वाक्य संभाषण के द्वारा हम सिखाते हैं। तो ये संभाषण शिविर हो, पत्र द्वारा बाय पोस्ट संस्कृत सिखाने का उपक्रम हो, गीता शिक्षण केंद्र ऐसा एक उपक्रम भी संस्कृत भारती द्वारा चलाया जाता है। छोटे बच्चों के लिए सरल संस्कृत परीक्षा का उपक्रम चलाया जाता है। ये सारे उपक्रम जो है, इन उपक्रमों से कोई भी व्यक्ति सरलता से संस्कृत सीख सकता है। ऐसे ऑनलाइन भी अभ्यासक्रम चल रहा है आजकल। इस कोरोना के सारे पाँच छः महीने के लॉकडाउन के काल में बड़ी बड़ी संख्या में लोग ऑनलाइन संस्कृत सीखने के लिए आए, उनको भी इसी प्रकार से संस्कृत हमने सिखाया है। तो ये सारे प्रकार जो उपक्रम है, कोई भी व्यक्ति बड़ा हो या छोटा हो, आयु में उसकी कौन सी भी आयु हो, संस्कृत का पहले ज्ञान नहीं हो तो भी चल सकता है, कोई आपत्ति नहीं। तो ऐसे कोई भी व्यक्ति बहुत सरलता से संस्कृत सीख सकते हैं। आजकल अनेक युवा लोग इस माध्यम से संस्कृत सीख रहे हैं। जो इस, इस प्रकार संस्कृत सीखना चाहते हैं उन सभी को ये मार्ग सहजता से उपलब्ध है। आप जरूर इस मार्ग का अवलंब कर सकते हैं, संस्कृत सीख सकते हैं। और जो ये गीता का ज्ञान भंडार है कि जो गीता एक जीवन शिक्षण है। गीता में किसी एक देवा का भगवान की इस प्रकार उपासना करो, पूजा करो, कर्मकांड करो, अभिषेक करो, ज ऐसा कुछ नहीं बताया। गीता में बिल्कुल तर्क शुद्ध रीति से अर्जुन के सारे प्रश्नों का उत्तर दिया है। कृष्ण ने ऐसा नहीं बताया अर्जुन को कि अभी युद्ध चल रहा है, ये सारे जो प्रश्न है बाद में मुझे पूछो, मैं बाद में उत्तर दूँगा, पहले युद्ध कर फिर मैं तुमको सारे प्रश्नों के उत्तर दूँगा। ऐसा कृष्ण ने नहीं कहा। कृष्ण ने अर्जुन के सभी प्रश्नों का उत्तर दिया, उसका पूरा समाधान किया और समाधान करके अर्जुन को युद्ध के लिए सिद्ध किया। और अंत में कृष्ण बताते हैं कि ये सारा मैंने तुम्हें कहा है तो विमृश्य एतत् सर्वम यथेच्छसि तथा करो, इसका सारा विचार करके तुम जैसे चाहते हो वैसे करो। आज का युवा यही चाहता है, वो ये नहीं चाहता कि कोई बड़े लोग कहे इस प्रकार करो और मैं करूंगा। ये युवा नहीं चाहता। युवा चाहता है मैं भी सोच करूं, मैं भी सोचूं, मैं भी विचार करूं। तो श्री कृष्ण यही कहता है कि जो मैंने कहा है इसके बारे में तुम शांत चित्त से विचार करो और जो चाहते हैं वही करो। अर्जुन को श्री कृष्ण ने यही कहा है और मुझे लगता है कि इसी विचार के कारण अर्जुन युद्ध के लिए सिद्ध हुआ, युद्ध में उसने जय पाया, पुनः भारतवर्ष में धर्म की संस्थापना की, भारत को सुवर्ण वैभवशाली बनाया, ऐसा भारत उन्होंने निर्माण किया। मुझे लगता है आज के युवा में भी यही स्वप्न है कि हमारा भारत फिर हम स्वर्ण भूमि भारत करेंगे, विश्व का गुरुस्थान भारत को पुनः प्राप्त करवा देंगे। आज के युवाओं का ये स्वप्न पूरा करने के लिए उसको आधारभूत ग्रंथ भगवत गीता हो सकता है। उसकी उपासना कोई भी हो, किसी भी भगवान की उपासना करता हो या कोई उपासना नहीं करता हो, कोई आपत्ति नहीं है। उसको बुद्धि को योग्य दिशा देने के लिए, उसको उसको जीवन को एक दिशा देने के लिए भगवत गीता अतीव उपयुक्त ग्रंथ है। मुझे लगता है सारे युवा लोग इस भगवत गीता को जरूर पढ़े, उसके लिए संस्कृत सीखे, जरूर संस्कृत भारती उनकी सहायता के लिए सदैव सिद्ध है। नमस्ते।
धन्यवादः महोदय, बहु सम्यक् उक्तवान् भवान्। अहमपि संस्कृतभारत्याः छात्रा अस्मि। मैं भी संस्कृत भारती के द्वारा ही संस्कृत सीखी हूँ और आज बोलने में समर्थ हूँ संस्कृत भाषा में। और संस्कृत का ज्ञान पाने के लिए यह सच में लाभदायी है और संस्कृत भारती द्वारा सब संस्कृत पढ़े। यथा धन्यवाद महोदय। सत्यम् उक्तवान् भवान्। यदा श्रीकृष्णः वदति यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। तर्हि एतत् सृजनं कथं भवेत्? तस्य आधारः कः? तस्य आधारः अद्यतन युवा युवानः एव। तस्मात् युवाशक्तेः सकारात्मकी, युवाशक्तेः सम्यक् ऊर्जा या ऊर्जा अस्ति तर्हि तस्याः सकारात्मकी ऊर्जायां कथं परिवर्तनं वयं कर्तुं शक्नुमः, एतस्य सम्यक् उदाहरणं महोदयेन दत्तं। तर्हि भूरि धन्यवादाः। मिलामः।
नमस्कारः।